Hello and welcome to everyone. If आप लोग assam TET का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो you are at the right place. तो उसके लिए आप चैनल पर कंटिन्यू जुड़े रहिएगा ताकि आप लोग को न्यू अपडेट मिलता रहेगा।
तो आज स्टार्ट करेंगे तृतीय भाषा के रूप में हिंदी की अवधारणा। ये जो तृतीय भाषा होती है, वैसे आप लोग तो सुने होंगे प्रथम भाषा यानी कि मातृभाषा, द्वितीय भाषा भी आप लोग सुने हैं, बट तृतीय भाषा तो बहुत कम ही लोग सुने हैं, तृतीय भाषा भी होता है। तो आप लोग जान लीजिए तृतीय भाषा जो होती है इसको हम बोलते हैं त्रिभाषा सूत्र, ठीक है। ये त्रिभाषा सूत्र के अंतर्गत तीन भाषाएं आती है। पहला तो आपका हिंदी आ जाएगा, फिर अंग्रेजी आ जाएगा और उससे संबंधित जो हमारे क्षेत्रीय भाषाएं होती है, जितने भी राज्य होते हैं उन राज्यों की कुछ क्षेत्रीय भाषाएं होती है, वही आपका वो भाषा में आ जाती है। तो आज का हमारा टॉपिक ही है क्या कि तृतीय भाषा के रूप में हिंदी की अवधारणा। ये जो तृतीय भाषा होता है, जिस तरह से तृतीय भाषा के रूप में हम हिंदी का प्रयोग करते हैं और उसका अवधारणा क्या है, आज उसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा सेकेंड पॉइंट है कि त्रिभाषा सूत्र में हिंदी का स्थान राजभाषा के रूप में है। ये आप लोग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये जो हमारा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो पूछा जाता है कि जो हिंदी का स्थान है ये हमारा किस रूप में माना जाता है, तो हिंदी का स्थान एज ए राजभाषा के रूप में, इतना याद रखिएगा। तो हिंदी का स्थान राजभाषा के रूप में, ना कि राष्ट्रभाषा, क्योंकि आप लोग को वहाँ पे ऑप्शंस रहेगा क्या, राजभाषा भी रहेगा, राष्ट्रभाषा भी रहेगा, मातृभाषा भी रहेगा। तो ये सब जो भाषा होता है, तो यहाँ पे हमारा जो हिंदी का जो स्थान दिया गया है, तो यही त्रिभाषा जो हमारा, इसमें हिंदी का स्थान राजभाषा के रूप में दिया गया है। इसके अनुसार क्या होता है देख लीजिए, देवनागरी लिपि में लिखी और मूलतः संस्कृत से अपनी परिभाषिक शब्दावली को लेने वाली हिंदी भारतीय संघ की राजभाषा है। ये आप लोग का इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो हमारा ये राजभाषा का जो इसको स्थान दिया गया है, तो इसके अनुसार ऐसा होता है कि देवनागरी लिपि में, हिंदी का हमारा लिपि क्या है, देवनागरी लिपि, और ये जो मूलतः संस्कृत से अपनी ही परिभाषिक शब्दावली को लेने वाली हिंदी भारतीय संघ की राजभाषा बन जाती है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे कि संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद 14 सितंबर सन 1949 में हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकार किया था। हम तो जान गए कि हिंदी तो राजभाषा, और कब इसको स्वीकारा गया था, तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। यही आप लोग का इंपॉर्टेंट है। ऐसा क्वेश्चन आप लोग के एक या दो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ऐसा क्वेश्चन लास्ट टाइम आया था कि हिंदी क्या है, तो हिंदी हमारा राजभाषा है। बहुत लोग इसको राष्ट्रभाषा भी दिए थे, मातृभाषा तो नहीं, राष्ट्रभाषा दिए थे। वैसे हिंदी को राष्ट्रभाषा की दर्जा देने के लिए अभी बहुत स्ट्रगल किया जा रहा है, किंतु फिलहाल में ये राजभाषा के रूप में है और इसको दर्जा दिया गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। और इसके बाद देखा जाता है कि संविधान में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस यानी कि आर्टिकल 343 से लेकर 351 तक यही हमारा जो राजभाषा है इसके संबंध में व्यवस्था की गई है, ठीक है। आप लोग का ये आर्टिकल वाला क्वेश्चंस भी आता है, तो इतना याद रखिएगा, 343 से लेकर 351 तक क्या किया गया है, तो इसके संबंध में व्यवस्था प्रदान की गई है वहाँ पे।
इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे क्या कि जो त्रिभाषा सूत्र है ये भारत की भाषा स्थिति की चुनौती और अवसरों को संबोधित करने का एक प्रयास है, क्योंकि यह भाषा शिक्षण से संबंधित एक ऐसी नीति है जिसका प्राथमिक उद्देश्य भाषा शिक्षण के तहत बच्चों में बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव को बढ़ावा देना। आप लोग का यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन लाइन ही उठा के दे सकता है क्या, जो त्रिभाषा सूत्र है उसका मेन उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पे इसका उद्देश्य ही क्या बोला गया कि भाषा शिक्षण के तहत बच्चों में बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव को बढ़ावा देना। इतना याद रखिएगा। क्या चीज़ का, तो बहुभाषिकता। ये आप लोग का कीवर्ड हो जाएगा बच्चों में बहुभाषिकता, किस चीज़ के जरिए, तो ये त्रिभाषा के जरिए। अब नेक्स्ट देखेंगे, ये त्रिभाषा सूत्र के तहत भारतीय स्कूलों में तीन भाषाओं की शिक्षा दी जाने की सिफारिश की गई थी, जो इस प्रकार है। आप लोग देख लीजिए, पहली भाषा आप लोग को मातृभाषा हो या क्षेत्रीय भाषा, जिस तरह से जिस राज्य में आप लोगों को जो स्कूल में शिक्षा प्रदान की जाती है जिस माध्यम के जरिए, तो देखा जाता है उनमें जो उनकी पहली भाषा है तो उनकी मातृभाषा हो, नहीं तो उनकी क्षेत्रीय भाषा होनी पड़ेगी। अब देखेंगे जो दूसरी भाषा, तो दूसरी भाषा के तौर पर हिंदी भाषी राज्यों में आधुनिक भारतीय भाषा या अंग्रेजी दे सकते हैं। जैसे कि जो हिंदी भाषी राज्य जो रहेगा वहाँ पे दूसरी लैंग्वेज के तौर पे वहाँ का जो आधुनिक भारतीय भाषा, आधुनिक भारतीय भाषा क्या-क्या होती है मैं आप लोगों को उसके बारे में बताऊंगी कि आधुनिक भारतीय भाषा क्या है। लेकिन जो यहाँ पे आप लोगों को बोला गया अंग्रेजी, अंग्रेजी भी वहाँ पे दिया जा सकता है या फिर आधुनिक भारतीय भाषा में कोई भी एक दिया जा सकता है। और बोला गया कि जो गैर हिंदी भाषी राज्य हैं, जो कि अहिंदी भाषी राज्य, हिंदी नहीं है, तो वहाँ पे हिंदी रखेंगे नहीं तो अंग्रेजी रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट मेंशन है क्या कि गैर हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी या अंग्रेजी, यानी कि जो हिंदी भाषी राज्य न होता है, ठीक है, अहिंदी भाषी राज्य, वहाँ पे सेकेंड लैंग्वेज मतलब दूसरी भाषा के तौर पर हिंदी भी रख सकते हैं या फिर अंग्रेजी भी रख सकते हैं। पहला तो आप लोग को पता चल गया कि मातृभाषा हो नहीं तो वहाँ की राज्य की क्षेत्रीय भाषा, और सेकेंड में हिंदी रख सकते हैं नहीं तो अंग्रेजी रख सकते हैं। और यदि वो हिंदी भाषी राज्य रहा तो क्या दे सकते हैं, तो वहाँ पे अंग्रेजी देना पड़ेगा, नहीं तो कोई आधुनिक भारतीय भाषा होती है वो दे सकते हैं। अब देखेंगे जो तीसरी भाषा होता है, तो तीसरी भाषा ऐसा होता है कि जो हिंदी भाषी हमारा राज्य है या फिर गैर हिंदी भाषी राज्य है वहाँ पर अंग्रेजी रख सकते हैं। ऐसा वहाँ पे कंपलसरी नहीं है कि हिंदी भाषा है तो वहाँ अंग्रेजी नहीं रख सकते, या फिर हिंदी भाषा नहीं है जहाँ पे तो वहाँ पर अंग्रेजी रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जिस भाषा का भी राज्य हो वहाँ पे तृतीय भाषा के रूप में अंग्रेजी रख सकते हैं या फिर एक आधुनिक भारतीय भाषा भी रख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि आधुनिक भारतीय भाषा क्या होता है। तो आधुनिक भारतीय भाषा में आपका आ जाएगा बंगला, कन्नड़, तेलुगु, पंजाबी, तमिल आदि भाषाएँ आ जाती है, ठीक है, ये आपकी आधुनिक भारतीय भाषाएं में। अब नेक्स्ट इसके बारे में ये जो निष्कर्ष देखेंगे कि त्रिभाषा सूत्र, ये जो हमारा त्रिभाषा सूत्र है ना, तो त्रिभाषा सूत्र में हिंदी का स्थान क्या है, राजभाषा के रूप में। यही आप लोग का मेन पॉइंट हो जाता है इस टॉपिक से रिलेटेड।
अब चलिए देखते हैं जो ये हमारा तृतीय भाषा के रूप में हिंदी का अवधारणा, अब इसका देख लेते हैं क्या होता है। तो प्रथम भाषा तो आप लोग को पता है, प्रथम भाषा हमारा मातृभाषा भी हो सकता है, है ना। तो प्रथम भाषा को हम मातृभाषा भी कहेंगे और अन्य भाषा, अन्य भाषा में आपका तृतीय भाषा भी आ जाता है। तो इसके रूप में हिंदी शिक्षण का उद्देश्य के अंतर क्या है ये आप लोग पहले समझ लीजिए। जो फर्स्ट लैंग्वेजेस है और जो आपका थर्ड लैंग्वेज है, यानी कि जो सेकेंड लैंग्वेज बोल सकते हैं या थर्ड लैंग्वेज बोल सकते हैं, तो इन दोनों में हिंदी जो शिक्षण कराते हैं हम, तो इसका उद्देश्य क्या होता है। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला पॉइंट, अन्य भाषा, जैसे कि आपको उसको तृतीय भाषा भी कह सकते हैं। तृतीय भाषा के रूप में अहिंदी भाषी क्षेत्र के लोग अपने देश के अन्य राज्यों में रहने वाले लोगों से संपर्क साधने और व्यवहारिक आदान प्रदान के साधन के रूप में हिंदी सीखते हैं। क्यों सीखते हैं, यही हमारा आज का टॉपिक है कि जो हमारा तृतीय भाषा के रूप में जो हिंदी का अवधारणा है इसको क्यों सीखते हैं, उसका उद्देश्य क्या होता है। वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि हम मान लीजिए हम हिंदी भाषी हमारा राज्य नहीं है, अहिंदी भाषी राज्य है, तो यहाँ पे हमें तो बस अपना मातृभाषा सीख लिया या फिर क्षेत्रीय भाषा सीख लिया या फिर हो सके तो हम अंग्रेजी सीख लिए, है ना। हिंदी सीखने की क्या ज़रूरत है? बिल्कुल गलत, क्योंकि हमें हिंदी सीखना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यहाँ पे बोला जा रहा है क्या कि जो अपने देश के जो अन्य राज्यों में रहने वाले लोगों से संपर्क साधने और व्यवहारिक आदान प्रदान के साधन के रूप में हिंदी सीखते हैं। और वही क्या होता है, जो मातृभाषा के रूप में हिंदी भाषी क्षेत्र के लोग जीवन की मौलिक आवश्यकताओं के रूप में, जैसे दैनिक जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति, रोजगार के लिए, शिक्षा ग्रहण करने के हेतु या फिर ज्ञान में वृद्धि और उद्देश्यों से हिंदी भाषा सीखते हैं। ये आप लोग का अंतर हो गया। तो तृतीय भाषा के रूप में भी आप लोग सीख लिए और मातृभाषा के रूप में हिंदी का उद्देश्य भी सीख लिए। आप लोग का दो पॉइंट था आप लोग का Syllabus में, जो कि एक था आप लोग का मातृभाषा के उद्देश्य, है ना। तो यहाँ पे मातृभाषा का जो उद्देश्य है हिंदी का, ये भी आप लोग का यहाँ पे इंक्लूड हो गया है। तो आप लोग यहाँ पे ये भी देख सकते हैं। और इसका अंतर यदि आप लोग समझ जाते हैं आराम से, जो आप लोग का एग्जाम में क्वेश्चन आएगा पेडागोजी टाइप का आए, चाहे आप लोग का जो हिंदी भाषा से रिलेटेड आए, तो आप लोग कर पाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे कि जो हमारा तृतीय भाषा होता है, इसके रूप में अहिंदी भाषी क्षेत्रों में हिंदी जीवन की मौलिक आवश्यकताओं के रूप में नहीं सीखी जाती, क्योंकि उनकी मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति अपनी मातृभाषा से हो जाती है। ये भी बात सही है, क्योंकि उनकी जो मौलिक आवश्यकताएं होगी, जैसे रोटी कपड़ा मकान, ये उनकी जो अपनी मातृभाषा होगी या फिर क्षेत्रीय भाषा होगी, उनसे वो अपने पूर्ति कर सकते हैं। किंतु वही जो मातृभाषा के रूप में हिंदी भाषा क्षेत्रों में हिंदी जीवन की मौलिक आवश्यकताओं के रूप में सीखी जाती है। याद रखिए, भले तृतीय भाषा के रूप में हिंदी के प्रयोग न हो, लेकिन हमारा मातृभाषा के रूप में हिंदी का बहुत ज़्यादा उपयोग हो जाता है, क्योंकि यही उनके ज्ञान और विकास का आधार होती है। इसी से उनके जीवन की मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। भले तृतीय भाषा के रूप में ना हो, लेकिन वो कब जरूरत पड़ती है आप लोग का, तो यहाँ पे आप लोग का मेंशन है क्या कि वो जैसे कि व्यवहारिक आदान प्रदान हो गया, व्यवसाय से रिलेटेड हो गया, या फिर अन्य राज्य में जाने से संपर्क के लिए, ये सब चीज़ों के लिए आपका तृतीय भाषा के रूप में हिंदी की आवश्यकता हो जाती है।
अब नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे कि जो तृतीय भाषा होती है, इसके रूप में अहिंदी भाषा क्षेत्रों में हिंदी सीखने का उद्देश्य केवल चार भाषाई कौशलों का विकास करना है। ये जो हमारा तृतीय भाषा होती है, ठीक है, तो इसमें जो अहिंदी भाषी क्षेत्र है, जैसे हमारा असम ही मान लीजिए, तो असम जो हमारा अहिंदी भाषी क्षेत्र है, यहाँ पे जो हिंदी सिखाया जाता है, तो इसको सिखाने के लिए केवल हमें चार भाषा कौशल के विकास करना होगा। तो कौन कौन सा करना होगा, देखिए पहले आपको पढ़ना, पढ़ना हमारा एक कौशल है, याद रखिएगा जो भाषा कौशल हमारा चार होता है ना, पढ़ना हो गया आपका, लिखना हो गया, सुनना हो गया, बोलना हो गया। तो इनमें सबसे पहले आपको पढ़ना जरूरत होगा। तो इसमें क्या आता है कि हिंदी में लिखित रूप से व्यक्त विचारों को समझ सकें, जो हिंदी में लिखित रूप जो होता है उसको क्या कर सके हम लोग, उस विचारों को पढ़ सके, इसलिए हमें इन इस कौशल की ज़रूरत पड़ती है। अब नेक्स्ट आता है लिखना कौशल। तो लिखना कौशल क्यों जरूरत पड़ेगा, क्योंकि हिंदी में अपने विचारों को हम लिख सकते हैं। यदि हमें अपना विचार लिखना होगा तो हम हिंदी में लिख सकते हैं। तीसरा होगा कि जो बोलना होता है, यदि हम बोलना कौशल को सीख जाएंगे तो हिंदी में अपने विचार को हम बोल सकेंगे। कहाँ बोल सकेंगे, यदि हम बाहरी राज्य में जाएं, फिर बाहर के राज्यों से यदि हम संपर्क करते हैं, या फिर हमारा कोई ज़रूरी व्यवसाय से रिलेटेड हो गई, या फिर आपका कुछ व्यवहारिक आचार विचार भी करना होगा तो उसमें भी आपको ज़रूरत पड़ जाता है। अब नेक्स्ट आता है कि सुनना। इसमें क्या आ जाता है कि जो हिंदी में दूसरों के विचारों को सुनकर समझ सके। यदि हम किस कोई अपना विचार रख रहा है, सपोज मान लीजिए जो हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, वो हिंदी में अपना भाषण देते हैं, मैक्सिमम देते रहते हैं। यदि वो हमारे असम में आएंगे तो असम का हमारा जो उनको क्षेत्रीय भाषा है उनको बोलने में दिक्कत होगी, किंतु जब वो यहाँ पे आके हिंदी में भाषण देंगे तो यहाँ के लोगों को क्या, सब लोग जानना चाहेंगे कि वो क्या भाषण दे रहे हैं, सब लोग उत्सुक रहेंगे। तो वही जो क्या बोला जा रहा है कि ये जो तृतीय भाषा के रूप में हमारा जो सुनना जो कौशल है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो कि दूसरों के विचारों को हम सुनकर भी समझ सकें, जो दूसरों के विचारों को हम सुन भी सकें और उस जो उनके द्वारा बोला गया जो भाषण या फिर उनकी अभिव्यक्ति है उसको हम लोग समझ सकें, है ना। इसलिए हमें जो सुनना कौशल इसको भी विकास करना जरूरी है। किस चीज़ के क्षेत्र में, तो तृतीय भाषा के रूप में, ठीक है। तो ये रहा आज का आप लोगों का तृतीय भाषा के रूप में हिंदी का अवधारणा। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। साथ में और एक क्वेश्चन हम लोग डिस्कशन करेंगे। वैसे हम लोगों ने लास्ट वीडियो में एक क्वेश्चन देखा था क्या कि प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, तो वहाँ पे मैंने मिस्टेकली पढ़ दिया था कि प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है, ठीक है। उद्देश्य के चक्कर में जो ऑप्शन था ऑप्शन गलत सेलेक्ट हो गया था, तो आप लोग आज उसको करेक्ट कर लीजिए। तो पहला आप लोग का ऑप्शन था विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, ठीक है। एंड सेकेंड है कि स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना। एंड थर्ड आ जाता है कि वर्णमाला में क्रम से कंठस्थ करना। और इस कंठस्थ करना को मैं वहाँ पे बोली थी क्या निगेटिव वर्ड है। हालांकि निगेटिव वर्ड बोलने के बावजूद भी मैंने क्वेश्चन को केयर नहीं किया कि यहाँ पे आप लोग को बोला है कि उद्देश्य नहीं है। एंड फोर्थ में आता है कि ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बनाना। तो आप लोग का यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, पूछा है उद्देश्य नहीं, तो ऑब्वियसली जो कंठस्थ करना ये आप लोग का आंसर नहीं होगा। जो आप लोग का वर्णमाला होता है इसको क्रम से कंठस्थ करना ये इसका मुख्य उद्देश्य नहीं होता है। तो क्या चीज़ का स्तर में, तो प्राथमिक स्तर पर जो हमारा भाषा शिक्षण करवाते हैं उसमें। तो आप लोग इसको करेक्ट कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू.